महिंद्रा बुलैरो 2020 BS6 लॉंच हो चुगा है इस गाड़ी के अंदर ना कि सेफ इसके इंजिन को BS6 कम्प्लाइंट बनाया गया है उसके साथ साथ में इसके फीचर के अंदर भी कुछ एड़ उन गिया गया है लेकिन मैं डिसपॉइंट हूँ ये देखकर कि 2020 बुलैरो के अंदर कुछ न्यू एज फीचर ही मिसिंग है जो अभी हरे कार में जरूरी है महिंद्रा शायद ये भूल रहा है कि वो 2020 में गाड़ी लॉंच कर रहा है इस गाड़ी को अगर आप देखें तो आपको लगेगा कि आप किसी 90s के गाड़ी में बैटे हुए हैं बहुत सारे फीचर इसके अंदर मिसिंग है मेरे दोस्त क्यूंकि इस गाड़ी के अंदर हम सब एक्सपेक्ट करके बैटे हुए थे कि इसके अंदर अच्छे अच्छे न्यू एज फीचर को इंट्रिडूस करके बुलेरो को एक धमाल प्रोड़ेट के साथ में लॉंच किया जाएगा वो आपको बहतर कमफर्ट, बहतर हैंडलिंग, राइडिंग सब बहतर प्रोड़ेट कर पाएगा बुलेरो से Buleiro के बहारी look के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि की Buleiro के बहुत सारे लोगों को पसंद है, बहुत सारे लोगों को नापसंद है सीधा चल जाते हैं interior के अंदर and feature के अंदरperformance के आंदर, की क्या कुछ इसके अंदर missing है है इस बग पर बुलेरो लॉंच किया गया सुर्फ सिंगल एयर बैग से डुयल एयर बैग as standard एकसपट किया गया था बुलेरो की तदब से लेकिन ऐसा हुआ नहीं आपको सिर्फ सिंगल विल मिलता है जो कि fixed हैं टेरिंग पर कोई controls भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं नौर्मल एकदम basic steering wheel आपको पकड़ा दिया गया है एक साड़े दस लाग की SUV में अगर center console की बात करें तो आप notice करेंगी कि इसके अंदर वही music system दिया गया है टॉप model के अंदर जो आप auto में भी देख चुके हैं आप सोच के दिखिए साड़े दस लाग रुपए आप खर्च कर रहे हैं गाड़ी के अंदर और आपको इस तरह की music system मिल रहा है आपको नॉर्मल सिर्फ एक amplifier टाइप music system दिया गया है जो देखने में बहुत ही बुरा लगता है एक दस साड़े दस लाग रुपए के आप गाड़ी खरीद रहे हैं तो उसके अंदर आप कम से कम इतना तो एक्सपर्ट करी सकते हैं कि एक touch screen system टॉप model के अंदर at least दिया जा जस्ट आप इमेजिन करके दिखिए कि आपने साड़े दस लाग रुपए खर्च की किसी भी गाड़ी को purchase करने के लिए अब जैसे आप उसके interior में बैठते हैं तो इसतना basic interior आपको किसी भी गाड़ी में नहीं मिलेगा मैं recommend करता हूँ थोड़ा ज्यादा दे दीज और Scorpio ल available नहीं करा गया है वही steel rim आते है रूसी तरह के wheel cap को chape दिया गया है मतलब की cost cutting के हद होती है यार एक 2020 में आप गाड़ी बना रहे हैं इतने basic feature के साथ में मतलब आप अगर इस गाड़ी को आप कहीं से भी देखे तो मुझे लगता है कि नए में इस गाड़ी को खरीदना को आप मोडल को purchase कि ना आपको एलाइवील मिलेगा ना आपको DRL मिलेगा ना आपको comfort अच्छा मिलेगा ना टाच स्क्रीन मिलेगा ना आपको safety में कुछ अच्छा मिलेगा मतलब आप गाड़ी खरीद क्यों रहे है मेरे दोस्त इस price segment के अंदर आपको Scorpio मिल जाएगा थोड़ फीचर इसके अंदर extra आपको नहीं मिलता है जो आपको देखकर लगे कि नहीं आप मुझे इस गाड़ी को नए में purchase करना चाहिए या फिर बुलैरो को upgrade करना चाहिए हलाकि बुलैरो के rough and tough and इसके truck वाले look बहुत सारे लोगों को पसंद आते हैं लेकिन जैसे आप किसी भी गाड़ी को purchase करते हैं आपके priorities में सबसे पहला होना चाहिए कि इसका safety अच्छा होना चाहिए इसके अंदर comfort अच्छा होना चाहिए दोनों ही बुलैरो के अंदर missing है मे करेंगे यस और नो और अगर चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन को दबा लीजिए तक आने बाले से वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच और आप गाड़ी ग्यान कम्यूनिटी के साथ जुड़े रहें